ये हैं एक Black Hole की पहली तस्वीर जिसका नाम है Sagittarius A जो की Event Horizon Telescope दोरा केप्चर की गई थी बट आपको जानकर हरनी होगी दोस्तों कि बिलकुल इसी टाइप का Black Hole Interstellar Movie में पहले ही दिखा जा चुका है इस टाइम तक किसी को भी नहीं पता था कि आखिर Black Hole दिखा ही कैसा देता है पर आखिर कैसे इसके लिए Interstellar Movie के डिरेक्टर क्रिस्टफर नोलन ने Black Hole को रियलिस्टिक दिखाने के लिए उन्होंने एक theoretical physicist को हायर किया था जिसका नाम था Keep Thorn Keep Thorn ने मुवी में Black Hole के looks को निखारने के लिए VFX टीम के साथ मिलकर काम किया था मुवी में दिखाए गए इस Black Hole को बनाने के लिए Thorn और उसकी टीम ने theoretical equation और mathematical calculation से एक CGI radaring software को बनाया था अलागी मुवी में Black Hole को थोड़ा ड्रेमेटिकल दिखाने के लिए Doppler प्रभाव को हटा दिया गया रियलिटी में rotating disc के पास वाला पार्ट ज़्यादा चमकिला और थोड़ा नीला सफेद सा दिखाई देगा जबकि पीछे वाला पार्ट दुंदला और जैदा लाल होगा